मेन मकसद हमारा यही है कि हम इंडिया को आत्मनिर्भर इस तरीके से बनाएं कि यहाँ पर सॉल्यूशंस हो। तो हम चाहते हैं कि Innovigyan एक ऐसा इनिशिएटिव बने जो ना सिर्फ इस देश को बल्कि इस दुनिया को वो इनोवेशंस दे सके कि जिससे कौम की, मुल्क की और मुकम्मल इंसानियत की भलाई हो सके। करियर गाइडेंस हो गया या फिर आइडिया को किस तरीके से आपको जनरेट करना है उसके बारे में इंफॉर्मेशन हो गई, इन सारी चीज़ों को हम करते हैं। पिछले 10 सालों से मैं वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडिकेटर्स को फॉलो कर रहा हूँ। तो देखिए इनोवेशन क्या होता है, बार बार आपने सुना होगा कि इनोवेशन कर रहा है, इनोवेशन है, इनोवेटर है। इनोवेशन क्या होता है कि कोई भी ऐसी चीज़ या कोई ऐसा तरीका जो उस उस फील्ड के माहिर के लिए नया हो। अगर आपके आइडियाज़ हैं तो आपके आइडियाज़ को सिक्योर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम बताएंगे आपको किस तरीके से करना है। और यही एक चीज़ है जो इंडिया को रियली में आत्मनिर्भर बनाएगी। भले ही ज़माना रुक जाए, ये फील्ड ऐसी है कि जो कभी नहीं रुकती। तो हम चाहते हैं कि हम दुनिया के लिए चीज़ें यहाँ से बनाएं और उसके लिए इनोवेशन करना ही एक रास्ता है। बाहर के लोग आकर इंडिया की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, लेकिन अपने उनके राइट्स उनके पास हो रहे हैं, जिसकी वजह से इंडिया में सॉल्यूशन देने के लिए भी हमें उनसे मांगना पड़ रहा है कि इंडिया ग्रो क्यों नहीं कर पा रहा है। हम लोग सब इतना तो कर रहे हैं, इतना तो टेक्नोलॉजी में आगे जा रहे हैं, फिर क्या चीज़ें हैं कि जो इनोवेशंस की फील्ड में इंडिया नहीं आगे जा रहा है। एजुकेशन ऑर्गेनाइजेशन में देखा गया है कि आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन पूछने वाले बच्चों को रोक दिया जाता है कि हम वही सिखाएंगे जो लिखा हुआ है, अब बाहर का कुछ मत पूछो। अब सोचो कहाँ से आएंगे आइडियाज़। तब हम लोगों ने Start किया Innovigyan, कि ऐसा सेंटर जहाँ पर साइंस मिले इनोवेशन से। तो सबसे पहला जो है वो क्रिएटिविटी एंड आइडिएशन के ऊपर हम लोग हम लोगों ने एक प्रोग्राम रखा है। सब लोग बस बात करते हैं कि आप स्मार्ट स्टडी कीजिए, स्मार्ट स्टडी कीजिए, लेकिन कोई ये नहीं बताता कि स्मार्ट स्टडी किस तरीके से कीजिए। अब सोचे इस बारे में कोई ना सोचना चाहता है और ना ही कोई कुछ करना चाहता है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। आज के सारे मेहमानान, खुसूसी मेहमानान, महाराष्ट्र माइनॉरिटी एनजीओ फोरम के रूह रवा, हम सब के रहनुमा जनाब ज़ाकिर शिकरगार साहब और इनकी कौमी जद्दोजहद की जुस्तजू में शामिल सारे एनजीओ के सरबराह और आज की इस तीसरी स्टेट लेवल एनजीओ कॉन्फ्रेंस में मौजूद तमाम हज़रात व ख़वातीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
मैं Moazzam Kapde आप सबका हमारी Innovigyan टीम और पूरी महाराष्ट्र माइनॉरिटी एनजीओ फोरम की तरफ से अगेन दोबारा पुरखुलूस इस्तकबाल करता हूँ। आज की बातों को इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि उर्दू या हिंदी ज़ुबान में करूँ, क्योंकि मेरा खुद का मानना है कि ये अपने सपनों से आशिकी का मोजज़ा है। ये ये अपने सपनों से आशिकी का मोजज़ा है कि अब सियाह रातें भी बिल्कुल शफाफ होती है। ये अपने सपनों से आशिकी का मोजज़ा है कि अब सियाह रातें भी बिल्कुल शफाफ होती है कि हाँ, सीखी होगी तुमने गैरों की ज़ुबानें कहीं, मगर जनाब अपनी ज़ुबान तो अपनी ज़ुबान होती है। लिहाजा आपका ज़्यादा वक्त बर्बाद न करते हुए Start करते हैं Innovigyan के बारे में जानने के लिए। और ये मैंने खुद लिखे हैं, मैं छोटा मोटा पोइट भी हूँ, तो आपको आगे कुछ और नमूने मिलेंगे इंशाअल्लाह। हाँ, तो Innovigyan एक ऐसा इनिशिएटिव है जो हमने Start किया है इस रिगार्डिंग कि हमारी कौम के बच्चों को इस बारे में पता चले कि इनोवेशन या ईजादात, नई चीज़ें ऐसी जो दुनिया में आज तक किसी ने नहीं की, या ऐसी चीज़ें जो है लेकिन इस तरीके से किसी ने नहीं सोची, उसे हम किस तरीके से करें, वो भी वो भी इस तरीके से कि बिल्कुल अफोर्डेबल हो और बिल्कुल आसानी से कोई भी कर सकता है। उसी तरह से इसमें मैं आपको ओवरफ्लो बताता हूँ कि किस तरीके से इससे ये चीज़ें काम करती है। तो यहाँ पर प्रॉब्लम को पहले फाइंड किया जाता है, फिर उन प्रॉब्लम्स को फाइंड करके उन्हें आइडियाज़ में कन्वर्ट किया जाता है, उन आइडियाज़ से सॉल्यूशंस बनते हैं, उन सॉल्यूशन से इनोवेशंस बनते हैं और वो इनोवेशंस मुल्क की तरक्की के काम आते हैं। लिहाजा मेन मकसद हमारा यही है कि हम इंडिया को आत्मनिर्भर इस तरीके से बनाएं कि यहाँ पर सॉल्यूशंस हो, यहाँ पर ग्राउंड लेवल पर जो सॉल्यूशंस है वो ऐसे हो कि इन सॉल्यूशंस से पूरे दुनिया की भलाई हो। उसमें ही एक चीज़ ऐसी है कि एक हमारा पर्सनल इसमें मुद्दा क्या है कि हम चाहते हैं कि सदक़े जारिया हम शुरू करें, क्योंकि सही muslim की हदीस है जिसका मफहूम है कि इंसान जब मर जाता है तो उसके आमालों का हिस्सा बंद हो बंद हो जाता है, सिवाय तीन चीज़ों के। एक तो वो सदका जो सदक़े जारिया हो, दूसरा वो इल्म जिससे जिससे वो फ़ायदा उठा सके, और तीसरी वो औलाद जो उसके लिए दुआ कर सके। लिहाजा हम चाहते हैं कि हम इस देश को, इस दुनिया को वो इल्म दे जिससे लोग सिर्फ ना खुद फ़ायदा उठाए बल्कि पूरे दुनिया को फ़ायदा उठा कर दे सके। उसी तरह से अगर आपको याद होगा तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम सर अपने हर तकरीर के बाद एक सवाल पूछा करते थे कि what do you want to be remember for, क्या ऐसी क्या चीज़ है जो आप अपने देश को दे सकते हैं, ऐसी क्या चीज़ है जो आप दुनिया को दे सकते हैं, और ऐसी क्या चीज़ है कि जिस जो आप चाहते हैं कि आपके मरने के बाद भी लोग याद रखें। तो हम चाहते हैं कि Innovigyan एक ऐसा इनिशिएटिव बने जो ना सिर्फ इस देश को बल्कि इस दुनिया को वो इनोवेशंस दे सके कि जिससे कौम की जिससे कौम की, मुल्क की और मुकम्मल इंसानियत की भलाई हो सके।
बस नेक्स्ट सर। तो ये कुछ अवार्ड्स हैं जो हमारे Innovigyan को मिले हैं या फिर जो हमारे स्टूडेंट्स को मिले हैं या जो मुझे मिले हैं काफ़ी सारे। जैसे कि सर ने भी बताया कि अभी जुलाई 2021 में यंग रिसर्चर अवार्ड से नवाजा गया बाय इंस्टीट्यूट ऑफ स्कॉलर बैंगलोर की तरफ से, और कई सारे state level, national level research paper presentations बोल दीजिए या फिर इनोवेटिव प्रोजेक्ट कॉम्पिटिशन्स बोल दीजिए, हम लोगों ने जीते हैं और कई सारे और भी हम कोशिश कर रहे हैं उसकी तरफ। ये कुछ एक्टिविटीज़ है जो हम रन करते हैं इसके अंडर बेसिकली। तो जैसे कि आगे आएंगे कि एग्जैक्टली हम क्या क्या प्रोग्राम रन करते हैं, लेकिन ये कुछ ग्लिम्पसेस है कि जैसे कि करियर गाइडेंस हो गया या फिर आइडिया को किस तरीके से आपको जनरेट करना है उसके बारे में इंफॉर्मेशन हो गई, या फिर अगर आपके पास आइडियाज़ है तो उन आइडियाज़ को इनोवेशन में, ईजादात में कैसे करें उनके बारे में इंफॉर्मेशन हो गया, या फिर अगर आप एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो एग्जाम की प्रिपरेशन स्मार्ट तरीके से किस तरीके से की जा सकती है उसके बारे में बताना हो गया। इन सारी चीज़ों को हम करते हैं। तो अब मैं आपके सामने एक रिपोर्ट पेश करना चाहता हूं जो 10 सालों से मैं फॉलो कर रहा हूं। पिछले 10 सालों से मैं वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडिकेटर्स को फॉलो कर रहा हूं। तो उसके आने वाली जो रिपोर्ट है वो समझने से पहले मैं चाहता हूं कि कुछ बेसिक्स मैं आपके साथ क्लियर कर सकूं ताकि आप इसे अच्छे तरीके से समझ सकें। तो देखिए इनोवेशन क्या होता है, बार बार आपने सुना होगा कि इनोवेशन कर रहा है, इनोवेशन है, इनोवेटर है। इनोवेशन क्या होता है कि कोई भी ऐसी चीज़ या कोई ऐसा तरीका जो उस, उस फील्ड के माहिर के लिए नया हो, कोई भी ऐसी चीज़ या ऐसा तरीका जो उस फील्ड के माहिर के लिए नया हो। अब उसमें आप बोलोगे कि इनोवेशन और इन्वेंशन में क्या फ़र्क है, कि बहुत बार लोगों को यही कन्फ्यूजन होता है कि इनोवेशन क्या और इन्वेंशन क्या है। तो इन्वेंशन यानी ऐसी चीज़ जो आज से पहले कभी नहीं हुई। जैसे कि कार, मार्क कार ने जो है पहली मोटर व्हीकल बनाई, उसके बाद में सभी लोगों ने क्या कि उसमें चेंजेस किए, तो वो सारे इनोवेटर्स थे, जबकि कार्ल मार्क्स जो थे वो इन्वेंटर थे। उसी तरह से आज हम लोग जो कर रहे हैं हम लोग इनोवेटर्स हैं, we are not inventors, we are innovators. कि जो चीज़ें ऑलरेडी हैं हम उसको किस तरीके से बेहतर बना सकें। अभी मैं आपके सामने दो स्टोरीज पेश करता हूं जिससे आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि इनोवेशन क्यों करना चाहिए या फिर इंडिया ने इनोवेशन को क्यों लेके जाना चाहिए। हम सबको पता है कि लाइट बल्ब का इजाद किसने किया, राइट? ज़्यादातर लोगों को पता होगा कि थॉमस एल्वा एडिसन, राइट? हर कोई मुंह उठाकर बोल देगा कि थॉमस एल्वा एडिसन ने सेवनटीन, एटीन सेवेंटी एट में लाइट बल्ब का इजाद किया। मैं अगले एक मिनट में आपको गलत प्रूव कर दूंगा कि थॉमस एल्वा एडिसन ने इजाद नहीं किया, बल्कि उसने मॉडिफाई किया। नाइनटीन सेंचुरी के अर्ली में हम्फ्री डेवी नाम के इंसान ने जो इलेक्ट्रिक बैटरीज पर काम कर रहे थे, उन्होंने देखा कि जब हम कार्बन के मटेरियल्स को बीच में रखते हैं तो वो इलेक्ट्रिक तो वो लाइट प्रोड्यूस करता है, और उसी से ईजाद हुई आर्क लैम्प की। लेकिन वहाँ पर उसका इनोवेशन इन्वेंशन नहीं हुआ। 1850 में जोसेफ स्वान नाम के इंसान ने क्या किया, उन्होंने एक एक्चुअल इनकैंडेसेंट लैम्प का सैंपल बनाया, लेकिन चूंकि वैक्यूम पंप अवेलेबल नहीं थे तो उन्होंने और 20 साल वेट किया। 1870 में जोसेफ स्वान ने एक्चुअल इनकैंडेसेंट लैम्प बनाया जो बल्ब है, लेकिन उन्होंने पेटेंट नहीं करवाया या फिर उन्होंने अपने आइडिया को सिक्योर नहीं करवाया। अगर किया भी तो उसकी पब्लिसिटी नहीं की। 1878 1879 में थॉमस अल्वा एडिसन ने क्या किया, जो कार्बन फिलामेंट था उसको चेंज किया मेटल फिलामेंट से और उसका इनोवेशन करके अपने नाम पर पेटेंट फाइल कर दिया। और, और क्या किया, अपनी जो कंपनी थी थॉमस एडिसन की इलेक्ट्रिक कंपनी, उसके थ्रू उन्होंने क्या किया, उसकी मार्केटिंग Start कर दी। और आज हम सब क्या जानते हैं कि थॉमस अल्वा एडिसन ने इस चीज़ का ईजाद किया, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। उसी तरीके से मैं आपको एक और स्टोरी बताता हूँ जो अपने इंडिया की है। इससे आपको पता चलेगा कि यंगस्टर्स में इनोवेशन को लेकर सीरियसनेस क्यों होना चाहिए। सर, जयपुर से एक बंदा आता है, जयपुर राजस्थान से एक बंदा आता है 9 साल का। 4 साल तक वो बिल्कुल हम और आपकी तरह बिल्कुल नॉर्मल होता है। 4 साल की एज में उसे लकवा मार जाता है। 4 साल की एज में उसे लकवा मार जाता है, 80% बॉडी पैरालाइज हो जाती है। अब उसके पास 2 ऑप्शन होते हैं, या तो वो सारी ज़िंदगी व्हील चेयर पर बैठ के रोता रहे या कुछ कर दिखाए। 9 साल की एज में वो 606 प्लेयर वाली राउंड चेस बनाता है, ऐसी चेस बोर्ड जो 6 लोग एक साथ में खेल सकते हैं। अगले साल वो क्या करता है, 12 चेस वाली, 12 प्लेयर वाली चेस बनाता है। उसके बाद 16, उसके बाद वो 60 प्लेयर एक साथ में खेल सके ऐसी चेस बोर्ड बनाता है। और 9 से 11 साल की एज में उसे youngest patent holder of India के नाम से नवाजा जाता है, रिद्धेश्वर सिंह भाटी। अब, अब किस्मत देखिए, पार्शियली डिसेबल्ड है तो उसे वर्ल्ड का सबसे यंगेस्ट पेटेंट होल्डर के नाम ना, अवार्ड से भी नवाजा जाता है। जून 2015 में न्यूज़ आती है कि रिद्धेश्वर सिंह भाटी जो इंडिया के यंगेस्ट पेटेंट होल्डर थे इस दुनिया में नहीं रहे। At the age of 18, at the age of 18 वो इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन उनकी लेगेसी आज भी कायम है। उस लड़के की लेगेसी आज भी कायम है। और यही चीज़ एक पेटेंट होल्डर को अहम बनाती है कि अगर आपके आइडियाज़ हैं तो आपके आइडियाज़ को सिक्योर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम बताएंगे आपको किस तरीके से करना है। हम सबका मानना है कि अगर किसी नेशन को, किसी मुल्क को अपना एक वजूद ज़माने में बताना है, जैसे वो कहते हैं ना कि इस, इस, इस दौर में जीना है तो कोहराम मचा दो, अगर कोहराम मचाना है तो इन 3 चीज़ों में से एक चीज़ आपके पास होना बहुत ज़रूरी है।
सबसे पहला स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी, दूसरा अनबीटेबल आर्मी, या तीसरा the help of science and technology. हम सब जानते हैं कि हमारी इकोनॉमी की क्या कंडीशन है, राइट, और एक दिन में हम उसे बदल नहीं सकते। दूसरा अनबीटेबल आर्मी, आज कोई भी मुल्क यही नहीं चाहता कि हम आर्मी के थ्रू डोमिनेंस क्रिएट कर सके। तो तीसरी क्या चीज़ है? तो तीसरी है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, और यही एक चीज़ है जो इंडिया को रियली में आत्मनिर्भर बनाएगी। आपको यकीन नहीं आता, मैं आपको फिगर्स दिखाता हूँ। ये फिगर्स हैं, ग्लोबल फिगर्स है जो वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडिकेटर्स 2020 की जो रिसेंट रिपोर्ट है उसके फिगर्स है कि भले ही ज़माना रुक जाए, ये फील्ड ऐसी है कि जो कभी नहीं रुकती। आप अगर देखोगे ठीक से तो पेटेंट्स हो जाए बोल दीजिए, यूटिलिटी डिज़ाइंस हो जाए, ट्रेडमार्क्स हो जाए, सारी चीज़ों में बस बढ़ोतरी है। ये ऐसी चीज़ें हैं जो कभी नहीं रुकते। और अब मैं आपको बताता हूँ कि एग्जैक्टली वर्ल्ड में कौन सी कंट्री कहाँ पर डोमिनेट कर रही है। बस बस ये सारा काला चिट्टा है, ये सारा काला चिट्टा है कि वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स जो 10 सालों से हम लोग फॉलो कर रहे हैं उसका ये सारा काला चिट्टा है कि 2019 में जो 32 लाख से ज़्यादा पेटेंट एप्लीकेशंस फाइल हुए वर्ल्ड वाइड, उसमें से 14 लाख से ज़्यादा पेटेंट सिर्फ चाइना ने है, चाइना के पास है। आप बताइए फिर क्यों दुनिया पर डोमिनेंस नहीं करेगा, है ना। 43.4% ऐसी चीज़ें चाइना के पास है जो उस साल मार्केट में लॉन्च हुई। अब जब उनके पास उस चीज़ के राइट्स हैं तो वो दूसरों को बेचेंगे, हम उनसे खरीदेंगे। आप बताइए हमारी इकोनॉमी कैसे बढ़ेगी? तो हम चाहते हैं कि हम दुनिया के लिए चीज़ें यहाँ से बनाएं और उसके लिए Innovation करना ही एक रास्ता है। जब तक आप इनोवेट नहीं करते चीज़ें, आपके पास वो राइट्स नहीं आते। जब तक आपके पास वो राइट्स नहीं होंगे, आप हक से बोल नहीं सकते कि ये चीज़ मेरी है और इस चीज़ को मैं जिस दाम पर चाहूँ बेच सकता हूँ। एक सेकंड, एक पीछे पीछे ये देखिए, यहाँ पर अगर हम वर्ल्ड मीटर के पॉपुलेशन के अकॉर्डिंगली जाए तो चाइना की पॉपुलेशन 1.3 1.43 बिलियन है, 143 करोड़ की है। इंडिया की 138 करोड़ है, हम बिल्कुल नज़दीक है। लेकिन चाइना के पास 43 मतलब अप्रोक्सीमेटली 45% वर्ल्ड की चीज़ों के राइट्स हैं जो उस साल आए, जबकि इंडिया के पास सिर्फ 1.6% है। आप सोचें, आप सोचें, इस बारे में कोई ना सोचना चाहता है और ना ही कोई कुछ करना चाहता है। इसके बाद मैं आपको और डिटेल में बताऊंगा कि एग्जैक्टली इंडिया कहाँ स्टैंड करता है, एग्जैक्टली हम कहाँ स्टैंड करते हैं, ताकि हमें पता चले कि हमें कहाँ से Start करना है।
ये देखिए, एक एक चीज़ होती है कि आपके देश में इतने इनोवेशंस हुए। अभी समझ लीजिए कि अगर चाइना में जैसे मैंने बताया कि 14 लाख इनोवेशंस 2019 में हुए, तो उसमें से वहाँ के रहने वाले लोगों ने वहाँ के प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए कितने किए, तो अराउंड 90% जो इनोवेशंस हुए वो वहाँ के लोगों ने वहीं पर फाइल किए। मतलब 90% राइट्स, 90% जो पूरा कंट्रोल है वो वहीं के लोगों के पास है, जबकि 10% बाहर के पास है। उसी तरीके से जापान बोल दीजिए, जर्मनी बोल दीजिए, 80-70% है, जबकि इंडिया में सिर्फ 36% है। बाकी जो 60 प्लस परसेंट है जो बाहर के लोग आकर इंडिया की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, लेकिन अपने उनके राइट्स उनके पास हो रहे हैं, जिसकी वजह से इंडिया में सॉल्यूशन देने के लिए भी हमें उनसे मांगना पड़ रहा है। आप सोचें इस बारे में कि इंटेलेक्चुअली हम आज कितने इंडिपेंडेंट हैं। आज हम बोल रहे हैं कि हाँ we are growing, we are growing, but ना, वी आर जस्ट इंपोर्टिंग. हम लोग बस बाहर से चीज़ें ला रहे हैं, स्टिकर्स लगाकर बेच रहे हैं। अगले ये देखिए, पूरा एक डिटेल स्टडी है कि जिसमें बताया गया है कि अगर 14 लाख, जैसे मैंने बताया आपको कि चाइना के है, तो उसमें से आप देख-, देखोगे कि 13 लाख से ज़्यादा जो इनोवेशंस थे वो चाइना के खुद के थे। वहीं जब अगर आप ये जो सर्कल किया हुआ है वहाँ पर देखोगे तो 53,000 इंडिया ने इनोवेशंस फाइल किए, इंडिया में इनोवेशंस फाइल किए, जिसमें से 63 से 65% फॉरेन के ऑथर्स ने किए, और उसमें से भी जो 53,000 फाइल किए उसमें से भी सिर्फ 20,000 इंडिया के लोगों ने फाइल किए। बाकी के 10,000 जैसे यूएसए हो गया, जापान हो गया, जर्मनी हो गया, वहाँ के लोगों ने इंडिया में फाइल किए। तो आप सोचिए कि आप आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बाहर से कारीगर मंगाएंगे क्या? आप खुद सोचिए, अगर बाहर से कारीगर आएगा तो अपने डिमांड्स के साथ आएगा और उसके डिमांड्स के अकॉर्डिंगली आपको चलना पड़ेगा। ये देखिए, आप, आप बोलेंगे कि भाई मोअज़्ज़म क्या एग्जैक्टली रीजंस है कि इंडिया ग्रो क्यों नहीं कर पा रहा है? हम लोग सब इतना तो कर रहे हैं, इतना तो टेक्नोलॉजी में आगे जा रहे हैं, फिर क्या चीज़ें हैं कि जो इनोवेशंस की फील्ड में इंडिया नहीं आगे जा रहा है? तो ये देखिए कि जैसे अगर मैं आपको बताऊं एग्जैक्टली टू बी स्पेसिफिक, तो एज जो है इंडिया में लोग ज़्यादा क्यों फाइल कर रहे हैं फॉरेन से आके, क्योंकि उनको पता है इंडिया ही ऐसी कंट्री है कि जहाँ पर आप राइट्स ज़्यादा सालों तक रख सकते हैं। बाकी के कंट्रीज़ में जो राइट्स हैं वो 10 से 12 साल तक है, लेकिन इंडिया जो एक ऐसी कंट्री है जहाँ पर आप 12 से 20 साल तक राइट्स रख सकते हैं एक चीज़ का। वहीं इंडिया कहाँ पर पीछे है, तो इंडिया में जो नंबर ऑफ पेटेंट एग्जामिनर्स है वो सिर्फ 616 है, जबकि बाकी के कंट्रीज़ में कई हज़ारों में है। हमारा पॉपुलेशन कितना, 138 करोड़, छह सौ, 616 सिर्फ इंडिविजुअल्स हैं जो इस पर काम कर रहे हैं। आप खुद सोचिए कि कैसे चलेगा। उसके बाद में फिर कई सारी और वजहतें हैं कि जैसा कि एग्जामिनर की एज, एग्जामिनर के एक्सपीरियंस कितना हो, क्या हमारे पास उस क्वालिटी के एग्जामिनर्स हैं।
कि जो पेटेंट्स को उस तरीके से एनालाइज कर सकें। सिर्फ चार साल के एक्सपीरियंस अगर किसी के पास हो तो क्या हम उसको मास्टर कहेंगे? नहीं कहेंगे। जबकि फॉरेन कंट्रीज़ में ग्यारह साल, सत्रह साल का जब आपको एक्सपीरियंस हो जाता है तब आपको एक एक पेटेंट को या फिर एक एप्लीकेशन को एनालिसिस करने का मौका मिलता है, जबकि इंडिया में ऐसा नहीं है। अब ये आखिरी ग्राफ है, इसमें आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली जो मैंने बाद में बताया कि इंडिया ने बीस हज़ार पेटेंट्स फाइल किए या बीस हज़ार इनोवेशंस किए, पचास हज़ार में से 2019 में इंडिया ने बीस हज़ार किए, उसमें से भी 45 से 50 परसेंट जो है या तो रिजेक्ट हो गए या तो वापस ले लिए गए। अब खुद सोचें, जबकि बाकी कंट्रीज का पाँच परसेंट, दस परसेंट, मैक्सिमम तीस परसेंट रिजेक्शन है, जबकि इंडिया का 45 से 50 परसेंट है। अब आप बोलेंगे यार इसके लिए सिर्फ इंडिया ही जिम्मेदार है, हम जिम्मेदार नहीं है, हर कोई जिम्मेदार है। मैं आपको बताता हूँ कि जैसे कि अगर गवर्नमेंट की बात करें तो उस तरीके से पॉलिसीज़ नहीं है, उस तरीके से अपडेशंस नहीं है, एजुकेशन सिस्टम खुद जिम्मेदार है कि उस तरीके से कैंप नहीं करवा रही है, उस तरीके से बच्चों को बूस्ट नहीं करवा रही है कि आप खुद सोचें, आप आउट ऑफ सिलेबस जाकर बातें करें, आप आउट ऑफ सिलेबस जाकर चीज़ों को समझें, आप सवाल करें। आज अगर आपके एजुकेशन सिस्टम में, अगर आपके एजुकेशन ऑर्गेनाइजेशन में सारी चीज़ें अच्छे से चलती हैं then काफ़ी मुबारकबाद, लेकिन ज़्यादातर एजुकेशन सिस्टम्स, एजुकेशन ऑर्गेनाइजेशन में देखा गया है कि आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन पूछने वाले बच्चों को रोक दिया जाता है कि हम वही सिखाएंगे जो लिखा हुआ है, आप बाहर का कुछ मत पूछो। आप सोचो कहाँ से आएंगे आइडियाज़ और क्या किया जाए। इस इसीलिए फिर हमने सोचा कि यार क्या हम भी सिर्फ कंप्लेन करते बैठेंगे, हम भी सिर्फ कंप्लेन करते बैठेंगे कि यार बस रोते बैठो, नहीं। तब हम लोगों ने Start किया Innovigyan, कि ऐसा सेंटर जहां पर साइंस मिले इनोवेशन से। और चूंकि मैं खुद एक उर्दू मीडियम से हूं तो मुझे पता है कि क्या दर्द होता है उस उस जोन से आने का कि जहां पर आप एक मिडिल क्लास के हो, आपके पास फॉरेन लैंग्वेज में बात करने का ज़रिया नहीं है, आपके पास वो सोर्सेस नहीं है जहां पर आप लैब लैब में जाकर सेटअप्स देख सके, लैब में जाकर रिसर्च कर सके। इसीलिए हमने तीन कोर्सेज, तीन प्रोग्राम्स लॉन्च किए कि इनोवेशंस पर, जिसके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहला जो है वो क्रिएटिविटी एंड आइडिएशन के ऊपर हम लोग हम लोगों ने एक प्रोग्राम रखा है कि किसके लिए, हर उस इंसान के लिए जो सोचता है कि हाँ यार कुछ ऐसा करे, कुछ ऐसा सोचे, कुछ ऐसे आइडिया जनरेट करे कि जो दुनिया में किसी के पास ना हो। आप इस चीज़ को याद रखिए, मैं बार बार यही वर्ड यूज़ कर रहा हूँ कि जो दुनिया में किसी के पास ना हो, ऐसा नहीं कि आपके बाजू वाले के पास ना हो, जो दुनिया में किसी के पास ना हो। हम लोगों ने multiple levels of brainstormings, idea generations के टेक्निक्स लिखे। हम लोगों ने खुद जो तीन या चार सिर्फ आइडियल केसेस होते थे आइडिया जनरेशन के, हम लोगों ने साथ किए हैं।
सात ऐसे प्रोसेस, सात ऐसे स्टेप्स है कि जिसके थ्रू आप श्योर शॉर्ट आइडिया जनरेट कर सकते हो कि अगर आपको प्रॉब्लम दे दिया जाए, आप अगले कुछ दिनों में उसके लिए एक नॉवेल आइडिया जनरेट कर सकते हो। इस तरीके की हम आपको कैपेबल बनाएंगे, अपने लोगों को कैपेबल बनाएंगे ताकि वो देश को कैपेबल बना सके। उसके बाद वाला जो एक क्रैश कोर्स है, या फिर बोलिए ना कि बहुत बार ऐसा होता है कि लोग बोलते हैं मेरे पास आइडिया है। मुझे बहुत बार कई सारे प्रोफेसर ऐसे मिलते हैं, कई सारे पढ़े लिखे लोग ऐसे मिलते हैं कि जो बोलते हैं मोअज़्ज़म यार हमारे पास आइडिया है, कुछ ऐसा कर सकते हैं क्या कि हमें तेरे तरीके से आइडियाज़ को जनरेट नहीं करना है, हमें सिंपली क्या करना है, हमारे पास जो आइडियाज़ है उसको इनोवेशन में कन्वर्ट करना है। बिल्कुल, अब यहाँ पर जो बाद में 50% एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गए थे, उनकी मेन वजह ये थी कि प्रायर आर्ट सर्च में गलती। प्रायर आर्ट सर्च क्या होता है कि आपको जब सर्च करने का मौका मिलता है तो आप सर्च कीजिए और ये देखिए कि आपके जैसे इनोवेशंस, आपके जैसे आइडियाज़ दुनिया में और कौन कर रहा है और कौन कर रहा है उन आइडियाज़ पर काम कि जिन पर आप करना चाहते हैं। तो हम आपको वो सिखाएंगे, क्योंकि हमने इन चीज़ों को बड़ी मेहनत से सीखा है। हमने, हमारी टीम ने ना बहुत मुश्किलें लगती है। और अगर आप कंसल्टेंट्स के पास जाओगे, जो आईपीआर कंसल्टेंट है, एक आइडिया के ऊपर वो प्रायर आर्ट सर्च करने का पाँच से दस हज़ार रुपये लेते हैं। कहाँ से लाएगा एक आम इंसान? वहीं मैं आपको बताता हूँ कि जब हम लोग जाते हैं आइडियाज़ प्रायर आर्ट सर्च करने के लिए या फिर एक कंप्लीट पेटेंट फाइल करने के लिए, 45 से 50,000 एक पेटेंट फाइल करने में लगता है। 45 से 50,000 एक पेटेंट फाइल करने में लगता है। वहीं हम आपको इतना सेल्फ सफिशिएंट बना देंगे, हम आपके स्टूडेंट्स को इतना सेल्फ सफिशिएंट बना देंगे कि वो खुद से खुद का प्रोविजनल पेटेंट एप्लीकेशन 1600 से 2000 में करवा सके। आप सोचिए, तो सारी चीज़ें इसमें सिखाई जाती है कि किस तरीके से आइडियाज़ को जनरेट करना है, फिर किस तरीके से प्रायर आर्ट सर्च करना है, किस तरीके से डॉक्यूमेंटेशन करना है और किस तरीके से खुद का प्रोविजनल पेटेंट खुद फाइल करना है। मतलब इतना कैपेबल बना देंगे कि आपको आपका provisional patent application at least file करने के लिए वकील की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमने खुद फाइल किया हमारे कई मल्टीपल प्रोविजनल पेटेंट एप्लीकेशंस। उसके बाद एक आखिरी जो है प्रोग्राम, उसका नाम है अल्टीमेट इनोवेशन। कि आज समझ लीजिए, आज आप बैठ गए, आप शाम में बोलते कि मौसम चलिए कुछ करते हैं, कुछ सीखते हैं इस फील्ड के बारे में, लेकिन मुझे कुछ पता ही नहीं है, तब क्या होगा? तब आपके लिए ऐसा प्रोग्राम है कि जहां पर आपको सारी चीज़ें बेसिक से बताई जाएंगी कि प्रॉब्लम को कैसे फाइंड करना है। लोगों को यही नहीं पता है कि प्रॉब्लम कहाँ से फाइंड करें। जब प्रॉब्लम ही फाइंड करना नहीं, नहीं आता है तो आइडिया कहाँ से जनरेट होंगे? जब आइडिया जनरेट करना नहीं आता तो सोल्यूशन कहाँ से निकलेंगे? जब सोल्यूशन नहीं निकलेंगे तो इनोवेशन कहाँ से होंगे? और अगर इनोवेशंस नहीं होंगे तो भारत आत्मनिर्भर कैसे बनेगा? पूछने वाला सवाल है। आप सब इंटेलेक्चुअल इंडिविजुअल से आप सोचें इस बारे में।
उसके बाद में कुछ स्पेशल्स प्रोग्राम हम चलाते हैं जो बाद में अपने फ़ोटोज़ में देखे होंगे। तो तीन स्पेशल्स प्रोग्राम हम चलाते हैं। इसमें हमारे साथ मैं आपको बताता हूँ कौन कौन है। जैसे आप जो मेहमान खुसूसी हैं अपने अपने फील्ड के एक्सपर्ट्स हैं, राइट? वैसे हमारे पास भी एजुकेशन के फील्ड के कुछ एक्सपर्ट्स हैं। यूनि पुणे यूनिवर्सिटी के 2020 के गोल्ड मेडलिस्ट हमारे साथ में हैं, फॉरेन इंस्टीट्यूट के रिसर्चर्स हमारे साथ में हैं, ऐसे ऐसे लोग हमारे साथ हैं जिनके नाम पर 25 से 30, 30 से 100 पेटेंट्स हैं। ऐसे आईपीआर कंसल्टेंट्स हैं जो कम में आपके स्टूडेंट्स को पेटेंट फाइल करवा के दे सके, और कई सारे अच्छे लोग। तो वहाँ यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं एग्जाम मास्टरी में कि हम सबको पता है कि सब लोग बस बात करते हैं कि आप स्मार्ट स्टडी कीजिए, स्मार्ट स्टडी कीजिए, लेकिन कोई ये नहीं बताता कि स्मार्ट स्टडी किस तरीके से कीजिए। तो हम आपको वो बताते हैं कि आपको स्मार्ट स्टडी किस तरीके से करनी है। एक कोड है कि उस कोड के थ्रू अगर आप याद करोगे चीज़ों को तो आप काफ़ी लंबे अरसे तक चीज़ों को याद रख सकते हो। वो कोई नहीं बताता, हम बताएंगे आपको। उसी तरीके से दूसरा जो है क्राउन इंजीनियरिंग है कि इंडिया हर साल 1.5 मिलियन इंजीनियर प्रोड्यूस करता है, लेकिन क्या सब लोग खुश है या सब लोग अपनी ब्रांच से हैप्पी है या एक्सेल कर पा रहे हैं? नहीं। क्यों? क्योंकि उनको यही नहीं पता है कि इंजीनियरिंग में जाने से पहले मुझे क्या सीखने मिलेगा, इंजीनियरिंग के बाद मेरा करियर क्या होगा, कौन सी कंपनियां मुझे हायर करेगी, किन चीज़ों से मुझे बचना है, किन चीज़ों में मुझे आगे जाना है। इन सारी चीज़ों के बारे में क्राउन इंजीनियरिंग में बताया जाता है। और एक आखिरी प्रोग्राम जो है वो आप जैसे एनजीओज बोल दीजिए या अपने फील्ड के एक्सपर्ट्स बोल दीजिए या कोई स्किलफुल इंडिविजुअल बोल दीजिए या कोई मास्टर बोल दीजिए कि जिनके पास नॉलेज है, जिनके पास पोटेंशियल है, जिनके पास एक्सपर्टाइज है, लेकिन उनके पास अपना कोर्स नहीं। वो चाहते हैं कि हम लोगों तक पहुँचे, लेकिन कैसे पहुँचेंगे जब तक आपके पास एक डेडिकेटेड प्रोग्राम ना हो, जब तक आपके पास एक डेडिकेटेड कोर्स ना हो। लिहाजा इसमें आपके नॉलेज को, आपकी एक्सपर्टाइज को सारे तरीकों से एक वेल प्रैक्टिकल प्रूवन तरीके से कोर्स में कन्वर्ट किया जाता है। इसके अलावा ये कई सारे ऑनगोइंग प्रोग्राम्स भी है, जैसे कि रिन्यूएबल एनर्जी में बोल दीजिए, इलेक्ट्रिक व्हीकल में बोल दीजिए, ऑटोमेशन में बोल दीजिए, जैसे बाद में सर बात कर रहे थे डिजिटल मार्केटिंग के बारे में बोल दीजिए, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के बारे में बोल दीजिए, करियर गाइडेंस के बारे में बोल दीजिए, इंटरव्यू रेडी, आप नाम लीजिए, हम आपकी हेल्प कर देंगे। We are that confident. तो ये सारी चीज़ें थी Innovigyan के बारे में। अगर आपको कोई कोई क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप बता दीजिए, आप लिख के रख सकते हैं। आप आज दो दिन हम लोग यहीं पर हैं, हम शाम में बैठ कर बात कर सकते हैं। We are free to we are free to call, we are free to talk. आप कभी भी आइए, बात कीजिए। और आप जैसे लोगों से ही हमें उम्मीदें हैं कि आप जैसे इंटेलेक्चुअल्स ही इंडिया को आगे लेकर चले जाएंगे। बस एक आखिरी शेर जो मैंने अभी खाना खाते वक्त लिखा है वो बोलकर बात को ख़त्म करता हूँ। थोड़ा सा रदीफ और काफिया में मिस्टेक हो सकती है तो माफ़ फरमाइएगा।
जिया सर सुनिए, हाँ आज हाँ आज वक्त की घड़ियाँ थी कम, कल सहूलत और भी होंगी। आज थोड़ा सा वक्त कम था ना, आज आ, हाँ आज वक्त की घड़ियाँ थी कम, कल सहूलत और भी होंगी। जिस उम्मत की शुरुआत हो इकरा, वो गुमराह कैसे होंगी। आ, आज हाँ आज वक्त की घड़ियाँ थी कम, कल सहूलत और भी होंगी। जिस उम्मत की शुरुआत हो इकरा, वो उम्मत गुमराह कैसे होंगी। औरों का तो पता नहीं, लेकिन अगर आप और आप जैसे हस्तियाँ कुछ और होंगी तो यकीनन ये कौम कल भी कामयाब थी और ये कल और ये कौम कामयाब कल भी होगी इंशाअल्लाह। तो लिहाजा आप सबका काफ़ी शुक्रिया सुनने के लिए, और दोबारा से मैं पूरे महाराष्ट्र माइनॉरिटी एनजीओ फोरम और सब तम, आप तमामों का शुक्रगुजार हूँ कि आपने सुना। और आइए बात करते हैं इंशाअल्लाह, और इस कौम को, इस उम्मत को और इस मुल्क को आगे लेकर चलते हैं इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम। आप भी हमारे इस काम में ताउन करें अपनी ज़कात व सदक़ात के ज़रिए। डोनेशन डिटेल्स के लिए डोनेट अस पर क्लिक करें। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए हैं तो इसे शेयर करें और सवाब के हकदार बने। रोज़ाना हमारे वीडियोस को पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए वीडियो में दिए गए आईडी को सर्च करें। जज़ाकल्लाह।